हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Gungun fashion world में। तो दोस्तों, आज हम आपको बहुत ही प्यारा सा काफ्तान बेबी के लिए बताएंगे। तो यहाँ पर हमने कपड़े को ले लिया है और इसे हम फोर फोल्ड में बिछा लेंगे। तो यहाँ पर हमने कपड़े को फोर फोल्ड में बिछा लिया है। अब हम इसकी लंबाई और चौड़ाई लेंगे। तो यहाँ पर हमने काफ्तान की लंबाई बाईस इंच रखी है, ये तैयार हमारा बीस इंच आएगा। तो यहाँ पर हम कपड़े की चौड़ाई लेंगे। तो यहाँ पर हमने ग्यारह इंच की चौड़ाई रखी है। ये हमने पाँच साल के बेबी के लिए बनाया है। आप चाहे तो इसे छोटा बड़ा कर सकते हैं, जैसे आपके बच्चे हो उस हिसाब से आप इसकी मेजरमेंट ले सकते हैं। तो यहाँ पर हमने गले की चौड़ाई ढाई इंच ली है और आगे गले की लंबाई तीन इंच ली है। आप चाहे तो गला छोटा या बड़ा कर सकते हैं, लेकिन ये काफ्तान है इसीलिए हमने इस पर छोटा गला रखा है। पीछे का गला हम दो इंच पे रखेंगे। अब हम आधा इंच का तीरा गिराएंगे और कंधे से इसको मिलाते हुए गले तक तिरछी लाइन ड्रॉ करेंगे। अब हम पीछे के गले से कट करते हुए सीधी लाइन पे इसको जैसे जैसे हमने शेप दिया है सेम उसी निशान पे हम इसको कट कर देंगे। तो दोस्तों, Gungun fashion world आपका अपना चैनल है, आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, अपने दोस्तों तक शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंच जाए। आपको हमारे चैनल पे बहुत ही आसान तरीके से कटिंग और stitching की वीडियो देखने को मिलेंगी। तो यहाँ पर हम पल्ले को अलग कर देंगे और आगे का गला हम कट करके निकाल देंगे। आपको हमारे चैनल पे तरह तरह की कटिंग और stitching से वीडियो मिलेंगी। तो यहाँ पर हम पीछे के गले में आई और हुक के लिए निशान लगाएंगे। तो यहाँ पर हम चार इंच की लाइन ड्रॉ करेंगे और इसे बराबर से कट करके बीच से बराबर तक निशान के कट कर देंगे। तो यहाँ पर हमारी कटिंग पूरी हो गई है। अब हम इसकी stitching करेंगे। तो सबसे पहले हम इस पर पट्टी से इसका गला तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हम सबसे पहले किनारे से दो सूत की दूरी लेते हुए किनारे किनारे इसमें सिलाई लगाएंगे और पीछे आई और हुक का पार्ट तैयार करेंगे। आप चाहे तो इस पर चैन भी लगा सकते हैं। दोस्तों, आजकल काफ्तान के डिमांड बहुत ही ज़्यादा हो रही है और लोग इसे काफ़ी ज़्यादा पसंद कर रहे हैं, इसलिए हमने आप लोगों के लिए बहुत ही आसान तरीके से ये Kaftan dress के कटिंग और stitching का वीडियो बनाया है। तो यहाँ पर हमने कपड़े को बीच से कट कर दिया है। अब हम इससे उल्टी तरफ से फोल्ड करते हुए इस पर किनारे किनारे से सिलाई लगाते जाएंगे और कपड़े को सेट करते जाएंगे। दोस्तों, आजकल Kaftan dress की डिमांड बहुत ही ज़्यादा है और लोग इसे काफ़ी ज़्यादा पसंद कर रहे हैं। आप भी घर बैठे ऐसे ही आसान तरीके से अपने बच्चों के लिए बना सकते हैं या फिर बड़ों के लिए भी बना सकते हैं। अगर आपको बड़ों के लिए काफ्तान की कटिंग और stitching की वीडियो चाहिए तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, हम उसे डालने की पूरी कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर हमारी पट्टी तैयार हो गई है। अब हम आगे और पीछे पल्ले के दोनों शोल्डर को ज्वाइंट करेंगे। तो यहाँ पर हम आधा इंच की दूरी लेते हुए पूरे शोल्डर में सिलाई लगाएंगे। ऐसे ही हम दूसरी तरफ भी बराबर रखते हुए कपड़े को सिलाई लगा देंगे। दोस्तों, अगर आपको कोई भी कटिंग और stitching से रिलेटेड वीडियो चाहिए तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। हम बहुत ही आसान तरीके से स्टेप बाय स्टेप पूरी कटिंग और stitching की वीडियो आपके लिए डालेंगे। तो यहाँ पर हमने और ये भी पट्टी लिया है। अब हम इसके गले के चारों तरफ डबल फोल्ड करते हुए सिलाई लगाएंगे। सिलाई लगाते समय हमें एक बात का ध्यान रखना है कि हमें आधा इंच की दूरी पर ही सिलाई लगाना है।
दोस्तों, ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, अपने दोस्तों तक शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुँच जाए। दोस्तों, एक Kaftan हमने एक मीटर के कपड़े पे तैयार किया है। तो यहाँ पर हमने पूरे गले में सिलाई लगा ली है। अब हम इसे फोल्ड करके एक्स्ट्रा कपड़ा निकाल देंगे और अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए पूरे गले में इसकी हम सिलाई लगा देंगे। आप चाहे तो इस पर तुरपाई भी कर सकते हैं। दोस्तों, आपको Gungun fashion world में तरह तरह के ब्लाउज की बैक नेक की डिज़ाइन, आस्तीन की डिज़ाइन और गले की डिज़ाइन बहुत ही आसान तरीके से देखने को मिलेंगी और आपको पसंद भी आएंगी, ऐसा हमें विश्वास है। तो अगर आपको ये डिज़ाइन भी पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों तक शेयर करके सब्सक्राइब करवाइएगा। तो यहाँ पर हमने पूरे गले में सिलाई लगा दी है और हमारा गला यहाँ पे तैयार हो गया है। अब हम साइड में इसके चारों तरफ से आधा इंच की दूरी लेते हुए फोल्ड करके इस पर पहले सिलाई लगा देंगे। ऐसा हमें चारों तरफ करना है। दोस्तों, ये Kaftan हमारा बहुत ही आसानी से बनके तैयार हो जाता है और देखने में भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगता है। आप इसके साथ नीचे लेगी या फिर जैगिंग के साथ भी पहन सकते हैं या फिर ऐसे ही इसको पहन सकते हैं। आप चाहे तो छोटे बच्चों के लिए इसके लिए ट्राउज़र भी बना सकते हैं। ये बहुत ही आसान तरीके से बन जाता है और देखने में भी बहुत प्यारा लगता है। तो यहाँ पर हमने साइड में सिलाई लगा दी है। अब हम नीचे दामन पे भी सिलाई लगा देंगे और चारों तरफ से इसको तैयार कर लेंगे। दोस्तों, आपको हमारे चैनल पे छोटे-छोटे बच्चों के अम्ब्रेला के फ्रॉक और बड़े के भी अम्ब्रेला की फ्रॉक, लहंगा की कटिंग और stitching से रिलेटेड वीडियो भी देखने को मिलेंगी। आप चाहे तो उसे वहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पर हमने चारों तरफ सिलाई लगा ली है। अब हम इसमें लेस अटैच करेंगे। तो यहाँ पर हमने एक तरफ से लेस को रखते जाना है और दोनों तरफ आगे और पीछे पल्ले में बराबर से इसके रख के सिलाई कर लेना है। तो चलिए हम इसकी सिलाई करते हैं। दोस्तों, हमें सिलाई करते समय एक बात का ध्यान रखना है कि जहाँ से हमने सिलाई लगाई थी वहीं के ऊपर हमें लेस को बैठाते जाना है और इस पर सिलाई लगाते जाना है, जिससे कि हमारी सिलाई भी ना दिखे और लेस से इसका लुक भी अच्छा से आ जाए। तो यहाँ पर हमें चारों तरफ से बराबर रखते जाना है और लेस को अटैच करते जाना है। आप चाहे तो इसमें पॉम पॉम लेस भी लगा सकते हैं। यहाँ पर हमने सितारे वाली टसल्स की लेस ली है और इसे ज्वाइंट करते हुए हम चारों तरफ से बराबर से फोल्ड करते जाएंगे और इस पर सिलाई लगाते जाएंगे। कोने पे हमें अच्छे से लेस को घुमाना है, उसके बाद ही सिलाई लगाना है, जिससे कि हमारी लेस उठे ना और अच्छे से कोना बन जाए। तो यहाँ पर हमने लेस को अटैच कर दिया है। अब हम इस पर कमर की इलास्टिक लगाएंगे। तो सबसे पहले हमें मेन शोल्डर से इसको रखना है और ऊपर की तरफ और नीचे की तरफ इस पर निशान लगाना है। तो यहाँ पर हमें शोल्डर से आठ इंच की दूरी पे एक निशान बनाना है और ऐसे ही निशान हम बराबर करते जाएंगे और साइड से तीन इंच की दूरी छोड़ देंगे और यहाँ दूसरी साइड भी हम आठ इंच की सिलाई लगाएंगे और यहाँ से भी तीन इंच की दूरी छोड़ देंगे और एक लाइन बराबर ड्रॉ कर देंगे। ऐसे ही हम आगे पल्ले में भी बराबर से आठ इंच पे सिलाई लगाएंगे और इस पे पहले निशान लगाते हुए एक लाइन क्लियर कर लेंगे।
दोस्तों, आप चाहे तो यहाँ पे डोरी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ पे इसमें इलास्टिक डाल के कमर का शेप दिया है। तो यहाँ पर हमने दोनों तरफ़ से इलास्टिक लगाना है। तो यहाँ पर हमने इलास्टिक ली है और यहाँ पे बराबर रखते हुए इसे खींच के इसके ऊपर सिलाई लगाते जाना है। तो चलिए हम इस पर पहले सिलाई लगा लेते हैं। तो हमें एक छोर पे इलास्टिक को रखते जाना है और सेम निशान पे जहाँ से हमने लाइन ड्रॉ करी थी, वहाँ से हमें बराबर रखते हुए इस पर सिलाई लगा लेना है। ऐसे ही हमें दूसरी तरफ़ भी बराबर से इलास्टिक रखते हुए इसकी सिलाई लगा लेना है। तो यहाँ पर हमें दोनों तरफ़ से बराबर से इलास्टिक पे सिलाई लगाना है, जिससे कि हमारे इलास्टिक अच्छे से सेट हो जाए और ऊपर की तरफ़ से देखने में भी बहुत खूबसूरत लगे। तो यहाँ पर हमने सिलाई लगा ली है, ऐसे ही हम दोनों तरफ़ सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पर हमने दोनों तरफ़ सिलाई लगा लिया है। अब हम इसे कपड़े को बराबर से रखते हुए बराबर फोल्ड करेंगे और अपने ऊपर का आर्म होल का शेप देंगे। तो यहाँ पर हमने पाँच इंच की दूरी पर आर्म होल का शेप दिया है और नीचे से हमें नौ इंच की दूरी तक इस पर एक लाइन ड्रॉ करनी है और इसी पे हमें बराबर से लाइन ड्रॉ करते हुए इस पर सिलाई लगानी है। आप चाहे तो इसमें किनारे से भी सिलाई लगा सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ पे तीन तीन इंच की दूरी छोड़ते हुए ही इस पर सिलाई लगाया है। यहाँ पे हमें दोनों तरफ़ ऐसे ही बराबर से लाइन ड्रॉ कर लेनी है और उसके बाद ही इस पर बराबर रखते हुए कपड़े पे सिलाई लगानी है। दोस्तों, ये ड्रेस देखने में जितनी ज़्यादा खूबसूरत लगती है, बनाने में भी बहुत ही ज़्यादा आसान है। बस आप लोग step by step full tutorial देखिएगा, उसके बाद आप आसानी से घर बैठे ऐसे ही बना सकते हैं। तो यहाँ पर हमने जो निशान लगाए थे, उसी निशान पे हमें बराबर से सिलाई लगाते जाना है और यहाँ पे हमें निशान पे बराबर से डबल सिलाई लगाना है, जिससे कि हमारा कपड़ा अच्छे से सेट हो जाए और पक्की सिलाई हो जाए। तो यहाँ पर हमने दोनों तरफ़ ऐसे ही सिलाई लगा लेनी है। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो ज़रा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों तक शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आगे आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंच जाए। तो यहाँ पर हमारा गाउन में सिलाई लग गई है। अब हम इसका आपका फाइनल लुक दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स, ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।